हेलो गाइस, मैं हूं भीम और आप देख रहे हैं ट्रिकी नंबर वन। तो ट्रिकी नंबर वन में स्वागत है हर बंधु का, हर गृहिणी का। तो आज की इन्फॉर्मेशन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा रुचकर होने वाली है, क्योंकि आपको रोजगार संबंधी इन्फॉर्मेशन मिलने वाला है। जैसा कि आपके थंबनेल पर दिख रहा होगा कि उत्तर प्रदेश चीनी मिल भर्ती, तो मानदेय पर, मानदेय संविदा पर होनी है ये भर्ती और पूरी जितनी भी प्रक्रिया है सभी ऑनलाइन है। तो जितने भी बेरोज़गार युवा हों, चाहे वो भाई हों बहन हों, सबके लिए सुनहरा अवसर। तो चलिए आपको पूरी अपडेट्स दिखाते हैं कि क्या है अपडेट्स और किस प्रकार आप कर सकते हैं अप्लाई। पूरी प्रोसेस ऑनलाइन है, सब कुछ आपको करके दिखाने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। वेलकम बैक बंधुओं, एक बार फिर से स्वागत है। ये आपके सामने एक पेज ओपन हो चुका है जिसका नाम है उत्तर प्रदेश राज्य चीनी निगम लिमिटेड और ये लखनऊ की मिल है। तो यहाँ पर इसमें आपको वैकेंसी आई है और आपको फिल करना है। ये ऑफिशियल वेबसाइट है उत्तर प्रदेश की, यहाँ पर आप देख रहे हैं और किसी भी इंफॉर्मेशन के लिए इस नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, जो भी आपको जानकारी चाहिए। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि चीनी निगम संविदा के आधार पर पूर्णतः अस्थायी पद हेतु जो है कर्मिकों की जो है पंजीकरण शुरू है। यहाँ पर आप देख रहे हैं ये चीज़ चल रहा है और अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, यहाँ से आप पूर्णतः किसी पर भी क्लिक कर सकते हैं। ये देखिए आपके सामने इस पर क्लिक कर सकते हैं, यहाँ पर न्यू लिख रहा है। तो इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे ये आपके सामने कुछ नया पेज ओपन हो जाएगा और ये थोड़ा सा स्लो है नेटवर्क, कोई दिक्कत नहीं, अभी पेज आपके सामने ओपन हो रहा है। तो ये आपके लिए बहुत ही सुनहरा, ये देखिए आपके सामने पेज ओपन हो चुका है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं मुख्यमंत्री जी दिख रहे हैं और आपके इधर दो लोग और दिख रहे हैं, सुरेश पासी जी हैं, सुरेश राणा जी हैं, जो कि आपके क्या हैं, चीनी मिल उद्योग के विकास विभाग के हैं। और यहाँ पर आपको लिख रहा है आवेदन करें, ये देखिए। तो इस आवेदन पर आप जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ नया स्टेप खुल जाएगा। ये देखिए यहाँ से आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो फिलहाल अब पहले इसके बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन जान लीजिए, उसके बाद हम आराम से सब कुछ आपको बताते हैं कि क्या योग्यता है, कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं, सारी प्रक्रिया और कैसे आप इस वेबसाइट पर आ सकते हैं, सब कुछ मिलेगी। बस ज़रूरत है कि थोड़ी सी वीडियो के साथ रुक जाइए, यानी कि बने रहिए। और आपको बता दें कि अगर आप सरकारी योजनाएं या फिर स्कीम संबंधी किसी भी इंफॉर्मेशन के लिए जानकारी चाहते हैं, इंटरेस्टेड हैं, तो भाई अभी ट्रिकी नंबर वन चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पर सबसे पहले सबसे तेज़ आपको मिलती है इन्फॉर्मेशन। ट्रिकी नंबर वन की पहचान, सही और सॉलिड ज्ञान। तो चलिए वीडियो की जितनी भी इन्फॉर्मेशन है पहले आपको बताते हैं, इसके बाद बताते हैं कि आप अप्लाई कैसे कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं।
सो welcome back.
एक बार पुनः स्वागत है आपके अपने चैनल ट्रिकी नंबर वन पर। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं आवेदन की जो प्रक्रिया है वो आवेदन आपकी दस फरवरी से शुरू है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और आवेदन की जो आखिरी तिथि है ये आपके अट्ठाईस फरवरी है, यानी कि अभी आपके पास पूर्णतः 12-13 दिन बचे हैं। और ये जो अप्लाई करने की प्रक्रिया है ये पूर्णतः ऑनलाइन है, ऑफलाइन की इसमें कोई प्रोसेस ही नहीं है। ये आपकी आधिकारिक वेबसाइट यानी कि ऑफिशियल वेबसाइट है। इस वेबसाइट पर आप कैसे पहुंचेंगे ये अभी हम आपको बताने वाले हैं। गूगल क्रोम में जाकर सर्च कराकर, या फिर इस वेबसाइट की लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए आगे और भी इन्फॉर्मेशन उसको भी जान लेते हैं, कितने पद हैं। ये देखिए आपके सामने बहुत सारे पद हैं। और यहाँ पर सबसे मेन चीज़ है कि शुगर मिल में भर्ती के लिए पात्रता मानदंड क्या होनी चाहिए, मतलब योग्यता क्या होनी चाहिए। तो उम्मीदवार जो है आपको बता दें कि क्या होनी चाहिए, क्या आपकी एज होनी चाहिए, सारी इन्फॉर्मेशन आप ले लीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो एज है आपकी 18 से 55 साल होनी चाहिए और कब पूरी होनी चाहिए, 1 जनवरी 2021 को आप 18 वर्ष पूरे हो गए हों। और आपका आवेदन करने का जो शुल्क है, यहाँ पर आप शुल्क भी देख सकते हैं, पाँच सौ रुपये और दो सौ पचास रुपये, यानी कि पाँच सौ रुपये और अढ़ाई सौ रुपये आवेदन शुल्क है आपके। अब चलिए हम आपको ले चलते हैं ऑफिशियल पेज पर, और जहां पर आपको जो है अप्लाई करने के लिए सीधे सीधे आप वेबसाइट पर जाएंगे, कैसे क्या करना है सारी इन्फॉर्मेशन बताते हैं। तो ये आपके सामने गूगल क्रोम आ चुका है और गूगल क्रोम पर आपको जाके सर्च करना है। क्या सर्च करना है मैं बता दे रहा हूँ। यहाँ पर आपको लिखना है U P, U P S U, U P S U लिखेंगे आप, इसके बाद लिखेंगे जी सी। ये देखिए ऑलरेडी आके अपने आप आ चुका है, लिखा है U P S U G O R P vacancy. तो यही आपको लिखना है। तो इसको सर्च कर लेंगे। इसको जैसे आप सर्च करेंगे आपके सामने एक पेज ओपन होगी और ये देखिए पेज आपके सामने ओपन हो चुकी है। और यहाँ पर लिखा है, पहला ही पेज है आपका कि Uttar Pradesh state sugar corporation limited, यही वाला पेज आपको ओपन कर लेना है पहला वाला। और इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। इसको मैं जैसे ओपन करता हूँ ये आपके सामने एक ऑफिशियल जो है वेबसाइट खुल के आ जाती है। और यहाँ पर आपको साफ साफ दिख रहा है कि उत्तर प्रदेश राज्य चीनी निगम लिमिटेड लखनऊ। तो ये आपकी उत्तर प्रदेश की एक जो है वेबसाइट है। और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं सुरेश राणा और सुरेश पासी जी, योगी आदित्यनाथ जी, तो ये सब जितने भी हैं काफ़ी जो है आपके विभाग से जुड़े हैं और सभी लोग इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं सीधे सीधे लिखा गया है पंजीकरण के लिए। मैं पूरी प्रक्रिया अब आपको करके दिखाता हूँ यहाँ से, और आपको अप्लाई करना है इस पर क्लिक करके। ये देखिए उत्तर प्रदेश चीनी निगम संविदा के आधार पर पूर्णतः अस्थाई, यानी कि आपको अस्थाई पदों के लिए भर्ती है, कोई आपको निकाल नहीं पाएगा। चलिए अब आपको इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर जैसे क्लिक करेंगे इस न्यू वाले पेज पर तो आपके सामने एक नई पेज ओपन हो जा रही है। ये देखिए आपके सामने। तो आपको अप्लाई करने के लिए कुछ डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, वो डॉक्यूमेंट्स अभी हम आपको बता देंगे इसी में कैसे अप्लाई करना है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं सीधे सीधे लिखा गया है कि अप्लाई करें। इस अप्लाई पर जैसे आप क्लिक करते हैं आपके सामने एक नया टैब ओपन हो जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो आपसे अब यहाँ पर कई चीज़ पूछ रहा है। ये देखिए आवेदन पत्र हेतु महत्वपूर्ण सूचना, इस पर आप क्लिक करेंगे आपके पास एक पीडीएफ लोड हो जाएगी, आप इसके बारे में जान जाएंगे। और ये दूसरे नंबर पर आप इस पर क्लिक करेंगे तो एक रजिस्ट्रेशन का फॉर्म ओपन हो जाएगा। चलिए मैं क्लिक करके दिखा देता हूँ। ये देखिए आपके सामने मैंने इसको क्लिक कर दिया। अब आपके सामने एक फॉर्म ओपन हो गया। इस फॉर्म को आपको फिल करना है पूरा। इसको मैं थोड़ा सा और जूम कर दे रहा हूँ ताकि आप पूरा अच्छे से समझ पाएँ। ये देखिए आपके सामने उत्तर प्रदेश चीनी निगम लिमिटेड लखनऊ का एक प्रक्रम है और ये आपके लिए बहुत ही सुनहरा अवसर है।
यहाँ पर आपके सामने पहला पेज है पद का नाम, इस पद वाले नाम पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आप किस पद के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, चलिए मैं थोड़ा इसे बड़ा कर देना हूँ ये। अब यहाँ पर आपके सामने देखिए मुख्य लेखाकार, चीफ मैनेजर, गुणवत्ता, डिप्टी इंजीनियर और सहायक इंजीनियर, कैन प्रबंधक, सहायक अधिकारी, मतलब इतने सारे पोस्ट हैं आपके, करीब आठ दस पोस्ट हैं। तो जिस प्रकार आपकी योग्यता होगी उस प्रकार आप अप्लाई कर सकते हैं। और आपको जो है पीडीएफ पढ़ लेना है, पीडीएफ में सब कुछ लिखा गया है कि किस पद के लिए क्या योग्यता होनी चाहिए। यहाँ पर आपको अपना पहला नाम भरना है और दूसरा नाम यानी कि मिडिल में अगर हो तो कुछ ठीक है। जैसे मान लो मेरा नाम भीमा चित्रा है, अगर मेरा नाम भीमा कुमार चित्रा होता तो ये मिडिल का नाम भीमा कुमार हो जाता और फर्स्ट का नाम भीमा हो जाता और अंतिम का नाम चित्रा हो जाता। बट आपके पास अगर बीच में कोई नाम नहीं है तो आप सिर्फ पहला और आखिरी नाम भरेंगे, यानी कि अपना और अपने कास्ट का नाम। चलिए यहाँ पर आपको अपने पिता का नाम भरना है, ये देखिए माता का नाम यहाँ फिल करना है। सब कुछ एविडेंस देखते चलिए, समझ लीजिए कि क्या कैसे आपको करना है। आप स्त्री हैं पुरुष हैं ये दोनों के लिए है, यानी कि यहाँ पर आप देख सकते हैं महिला और पुरुष दोनों के लिए है, कोई दिक्कत नहीं है। तो सुनहरा चांस आप लोगों के लिए। कास्ट फिर किस प्रकार का है आपका, ओबीसी, एससी या जनरल, यहाँ पर आपको शो कर देगा। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे, ये देखिए मैं कर दे रहा हूँ, ये अनुसूचित और यहाँ पर अन्य या फिर पिछड़ा जो भी है आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं। आपके पास राष्ट्रीयता भारतीय है, ईमेल आईडी होगी, एक मोबाइल नंबर यहाँ पर फिल करना है। यहाँ पर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पर पता जो कि आपके घर के पैतरा पता है और ये पत्र व्यवहार का पता मतलब जहाँ पर आप रहते हैं। अब आगे आते हैं अनुभव की जानकारी, अगर आपके पास अनुभव है तो आप उसको फिल कर दीजिएगा किस पद के लिए क्या है। और आगे आपको यहाँ पर फ़ोटो अपलोड करना है और इसके बाद कुछ अपने आवश्यक दस्तावेज फिल करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने शिक्षा की जानकारी कि मतलब आपने क्या योग्यता प्राप्त किया है। यहाँ पर आपको अपना विश्वविद्यालय का नाम दर्ज करना है या फिर उसका जो रजिस्ट्रेशन नंबर वो दर्ज करना है। आपने किस वर्ष उत्तीर्ण किया है वो आपको यहाँ पर फिल करना है कि कौन सा आपका वर्ष है, ठीक है। इसके बाद इसको फिल करने के बाद आपको एक फ़ोटो अपलोड करना है, फिर आवश्यक दस्तावेज जैसे आपका आधार कार्ड, प्रूफ, आइडेंटिटी, ये सब या फिर मार्कशीट, आपको ये सब फिल करने के बाद यहाँ पर आपको लिखा है बढ़ना, मतलब इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे ये फॉर्म सबमिट हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर एक पेज और मिलेगा, मैं करके दिखाने की कोशिश करूँगा। ये देखिए आपका तीसरा स्टेप्स है और तीसरा स्टेप्स आपका इस पर क्लिक करना है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे, मैं क्लिक करता हूँ, इस पर जैसे क्लिक करेंगे उस पेज पे आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा सबमिट होने के बाद, और यहाँ पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और यहाँ पर अपना आपको डेट ऑफ बर्थ डाल के इस सबमिट वाले बटन पर या सर्च वाले बटन पर आपको क्लिक कर लेना है। इस पे जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने एक पूरा का पूरा प्रिंट आउट ओपन हो जाएगा और इसके बाद वो प्रिंट आउट आपको प्राप्त हो जाएगा। तो यानी कि आपका फॉर्म यहीं पर कंप्लीट हो जाएगा। आई होप आज की इन्फॉर्मेशन आपको बेटर लगी होगी, अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि भविष्य में जो भी ऐसी वीडियो आपके लिए बने तो नोटिफिकेशन आपको पहले सबसे पहले। तो भाई अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लग गई हो तो एक लाइक ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।